हेलो दोस्तों, ये विजन IAS mains का क्वेश्चन है, ठीक है। <clears throat> देखिए ज्वालामुखी पे क्वेश्चन है, ज्वालामुखी पे क्वेश्चन अगर आया तो दो नंबर आपके सिक्योर हो गए, क्योंकि आप ज्वालामुखी का मैप बना के अच्छा स्कोर कर सकते हैं, पहली चीज, ठीक है। जहां भी मैप बनाने की संभावना आई तो वहां पे तो समझ जाइए कि आपका एक नंबर तो ऐसे ही हाथ में है, ठीक है। और एक नंबर को हल्के में मत लीजिए, एक नंबर से आधे नंबर से आईएएस, आईपीएस, आईएफएस की रैंकिंग ऊपर नीचे हो जाती है, हाफ मार्क्स से, पॉइंट टू फाइव मार्क्स से, ठीक है। तो एक नंबर आप काउंट कर ले रहे हो और मेंस में बहुत फर्क होता है। देखिए क्वेश्चन डिस्कस स्टार्ट करते हैं। देखिए अतीत में पृथ्वी के वायु अतीत में पृथ्वी के वायुमंडल के निर्माण में ज्वालामुखी ने क्या क्या भूमिका निभाई, ठीक है। तो इसमें आपको बता देना है ज्वालामुखी प्रक्रिया क्या है, ठीक है। जमीन के अंदर जैसे हम जाते हैं तापमान बढ़ता चला जाता है, ठीक है, और ज्वालामुखी क्रिया धीरे धीरे होने से फिर लावा बन के ऊपर बाहर आती है, ठीक है, और उससे बहुत सारे धरातलीय खंडों का निर्माण होता है, यही समुद्र में बनती है तो इससे आइलैंड का निर्माण होता है। अब उसके बाद उसका थोड़ा सा लाभ बता देना है कि इसमें बहुत सारे मिनरल्स पाए जाते हैं जो काफ़ी रत्न पाए जाते हैं जो काफ़ी महंगे होते हैं। उसके बाद उस उस जहाँ पे लावा निकलती है तो उससे इतने सारे खनिज होते हैं जो कई रूपों में कृषि के योगदान में भी महत्वपूर्ण योगदान देते हैं, ठीक है। अब रिसर्च में पाया गया है कि उनके कई सारे हेल्थ बेनिफिट्स भी देखने के लिए मिल रहे हैं उनका अगर सही से इस्तेमाल किया जाए तो। ये हो गया। अब वायुमंडल पे देखिए, ज्वालामुखी क्रिया से जल वाष्प निकलता है, कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है, मीथेन निकलता है, अमोनिया निकलता है, अल्प मात्रा में ऑक्सीजन की क्या होता है, निर्मुक्त होता है। तो इस तरह से ज्वालामुखी ने वायुमंडल के निर्माण में क्या क्या भूमिका बताई है बता देना है आपको, ठीक है। फिर दूसरा देखिए, समकालीन समय में पहला क्वेश्चन दो ही डायमेंशन है क्वेश्चन का, इंट्रोडक्शन ज्वालामुखी डालना है, ठीक है, क्या भूमिका निभाई ये बता दीजिए। अब ऑक्सीजन है, CO2 है, तो वृक्ष वृक्ष के लंबे समय तक टिकने के लिए CO2 होना बहुत जरूरी है क्योंकि वो CO2 ही कंज्यूम करते हैं, ठीक है। अब मानव जीवन या जीव जंतुओं के लिए आ, क्या बोलते हैं उसको, ऑक्सीजन जरूरी, इसलिए अल्प मात्रा भी ऑक्सीजन, तो इस तरह से जीवन की शुरुआत हुई, ऐसा करके लिख दिए पहला क्वेश्चन। अब दूसरा देखिए, अब जैसे कहाँ कहाँ वोल्केनो होता है, ठीक है, जैसे साउथ ईस्ट एशियन में है, जापान का रीजन है, उसके बाद ग्रीनलैंड है, तो कहाँ पर ये सब वोल्केनो ज़्यादा होता है, अगर आप मैप बना के दिखा दिए थोड़ा साफ सुथरा से चीज़ें और अच्छी आपके मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। समकालीन समय में जलवायु परिवर्तन पर ज्वालामुखी गतिविधियों के प्रभाव का विस्तार वर्णन करिए। अब देखिए इसमें ना बहुत सारा डायमेंशन जो मैंने बताया वही नहीं, बहुत सारा डायमेंशन खींच के इसका आंसर किया जा सकता है। ये इन्होंने क्वेश्चन लिख दिया है और बस वो परखना चाहते हैं कि ये क्या ज्वालामुखी के बारे में जानता है। एक तरह से देख लीजिए कि ज्वालामुखी पे पूरा क्वेश्चन है, सविस्तार वर्णन करिए। देखिए ज्वालामुखी पे सविस्तार वर्णन करिए और इस क्वेश्चन को पढ़िए कि इसने क्या भूमिका निभाई वायुमंडल के निर्माण में, ठीक है। जलवायु परिवर्तन पर ज्वालामुखी गतिविधियों के प्रभाव का सविस्तार वर्णन करिए। तो इसके साथ उसका क्या जो लैंड पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा उसका भी थोड़ा आप जिक्र करेंगे ही। तो लगभग लगभग विस्तार से ही क्वेश्चन है, ठीक है। अब इसमें क्या है कि समकालीन मतलब वर्तमान में क्या प्रभाव पड़ रहा है उसका जिक्र है। अब कैसे स्टार्ट किया है मैंने, देखिए ज्वालामुखी प्रक्रिया पृथ्वी की अद्भुत घटना है और इसने केवल स्थल खंडों के निर्माण में नहीं बल्कि वायुमंडल के निर्माण में भी अहम भूमिका निभाई है। ज्वालामुखी प्रक्रिया के द्वारा वायुमंडल को अनेक गैस वरदान में मिले हैं, जैसे CO2 उसमें से प्रमुख है, ठीक है। ऊपर वाला आप इसमें ऐड कर सकते हैं। CO2 हमारे वृक्ष तथा वायुमंडल के लिए आवश्यक है, यहाँ तक कि मनुष्य की मानसिक स्थिति तथा शारीरिक गतिविधियों में भी CO2 अहम भूमिका निभाती है, बिल्कुल निभाती है, ठीक है। समकालीन समाज में ज्वालामुखी का वायुमंडल में प्रभाव निम्न है। यह वायु को प्रदूषित करती है, ठीक है। इसके अनेक जहरीले गैस हैं जो जीव जंतुओं तथा मनुष्यों के लिए हानिकारक है। यह तो नेगेटिव हो गया, ठीक है। ओजोन लेयर के लिए तीव्र क्षरण के लिए भी उत्तरदायी है, थोड़ा मात्रा में लिख सकते हैं इसको, ठीक है। इसके बाद देखिए, मानव जनित कारणों से CO2 वायुमंडल से अधिक बढ़ गई है और ज्वालामुखी इसे और बढ़ाती है। ध्यातत्व हो कि हमें ज्वालामुखी क्रिया को नियंत्रित नहीं कर सकते, लेकिन मानव द्वारा उत्सर्जित CO2 global warming को कम कर सकते हैं। ज्वालामुखी क्रिया के नकारात्मक प्रभाव के साथ साथ सकारात्मक प्रभाव भी हैं, लेकिन, लेकिन मानव द्वारा प्रदूषण से सिर्फ नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, ठीक है। साधारण आंसर है, साधारण जिस तरह से आंसर है उस टाइप से साधारण मार्क्स मिले हैं इसमें, ठीक है। तो आप इसको कैसे डील करेंगे, पहले आ, मैंने आपको बता दिया ज्वालामुखी के बारे में, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देके उसका तारीफ कर देना है, ठीक है, आलिंगन कर देना है, सजा देना है उसको, तारीफ करना। उसके बाद उसका सामान में भी वर्तमान में क्या प्रभाव पड़ता है, ठीक है। और ये भी लिख सकते हैं कि अगर ज्वालामुखी एक्टिविटी नहीं होती तो संभवतः इस बात से नकारा नहीं जा सकता है कि हमारे वायुमंडल का निर्माण ही नहीं होता, ठीक है। अब देखिए ये दो तीन साल पहले का है, अभी स्टार्टिंग में कोचिंग चल रहा था उस समय। अब ये आसान क्वेश्चन नहीं है दोस्तों, ठीक है। इसमें क्या क्या गैसें पाई जाती है वो तो बता देंगे। इसको ढाई सौ शब्द में डील करने के लिए आपका जो एक्सप्लेनेशन एबिलिटी है वो भी होना चाहिए, समझ रहे हैं ना। तो आईएएस में क्या होता है ना, बेसिकली देखिए आप पीसीएस का भी एग्जाम दीजिएगा मेन से, तो पढ़ने के बाद अगर आप शब्दों से खेलना सीख गए, ठीक है। जैसे क्या होता है, नेतागण जब भाषण देते हैं, मोदी जी का भाषण क्यों, क्योंकि एक बहुत अच्छा वक्ता है वो, और वही मनमोहन सिंह जी अच्छे नेता नहीं है ऐसा नहीं, वो भी बहुत अच्छे लीडर हैं। इकोनॉमी में उन्होंने जो रिफॉर्म्स किया है उनके सामने अच्छे अच्छे के पसीने छूट जाते हैं, ठीक है। लेकिन वो एक अच्छा वक्ता नहीं है, उतना अच्छा प्रभावशाली बोल नहीं पाते, मोदी जी बोल पाते हैं, ठीक है। तो उसी तरह से आईएएस का मेंस में आपको पता है, लेकिन आप एक्सप्लेन अगर नहीं कर पा रहे हैं तो नहीं हो पाएगा। तो एक्सप्लेन के लिए क्या है, इट नीड प्रैक्टिस. प्रैक्टिस प्रत्येक दिन आपको पचास शब्द से ही लिखिए, ठीक है। बाजार क्या है उसी पे प्रैक्टिस करिए, ठीक है।
नालियां कैसे सुधारे जा सकते हैं, घर को कैसे सुधारा जा सकता है, ठीक है, मैदान को कैसे साफ किया जा सकता है। अगर आपको नहीं पता तो आसान से शुरुआत करिए। जब आपका पेन, देखिए इधर पेन और माइंड का बैलेंस होने लगेगा ना, तो आप सोचेंगे और पेन अपना आपका खुद चलने लगेगा। तो ये क्वालिटी चाहिए होती है। तो इसमें आप तुरंत पारंगत नहीं हो सकते हैं। मेंस की तैयारी के लिए, के लिए पहले प्रैक्टिस चाहिए, और एग्जाम के समय तो सिर्फ रिवीजन होता है। एग्जाम के समय डेली जितना ज़्यादा लिख सकते हैं, ठीक है। I hope अच्छा लगे, अच्छा लगे तो दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और लाइक भी कर दीजिएगा। Thank you and best of luck to all of you.